हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का एक नए Horror Podcast में। आज हमारे साथ फिर से मौजूद हैं दिलीप भाई और आज जो ये कहानी बताने वाले हैं वो उत्तराखंड के एक ऐसे गांव की है जो बहुत खुफिया गांव है, जो एकदम बंद पड़ा है और ये इनके बहुत ही एक क्लोज दोस्त के साथ वो घटी हुई घटना है। और जब वो घटना इन्होंने हमें बताई तो भाई हमने कहा इसको तो हम ज़रूर कवर करने वाले हैं अपने पॉडकास्ट में। और शुरू करते हैं। ओवर टू you Dilip भाई।
Thank you भाई मेरे को दोबारा बुलाने के लिए एक बार।
अरे भाई।
और भाई देखो ये घटना मैं सुनाने से पहले आपको ये बता दूं कि बहुत लोग शायद इस बात पे यकीन ना करें कि ऐसा नहीं हो सकता भाई, वैसा नहीं हो सकता, पर जिस पे बीतती है ना वही बंदा जानता है। और मैं से ऐसे बना, बताना स्टार्ट करूँगा कि मेरा बहुत क्लोज़ फ्रेंड जो मेरे साथ रहता है उसके साथ ये घटना हुई। तो बात ये उस वक्त की है भाई जब ना काफ़ी ज़िंदगी हमारी स्लो होती है, मतलब इंटरनेट वगैरह इतना नहीं था। रही होगी बात ये 2002 के करीब की। अब एक जो अपना मेरा दोस्त है वो है भाई ट्रैवलर, वो घूमता है, सोलो ट्रैवलिंग करता है, काफ़ी घूमता है पहाड़ों में, इधर उधर पूरे इंडिया में काफ़ी उन्हें स्टेट नाप रखे हैं, घूमता फिरता है। उसको सोलो ट्रैवलिंग का मन करता है, जब भी पहुंच जाता है उसे कुछ जैसे शांति चाहिए होती है, वो जाके ऑफ बीट जाता है गांव में, ऐसे किसी मेन सिटी में जाके नहीं, गांव वगैरह में जाके एक दो हफ्ते रह के आता है अपनी शांति में, जो भी उसे थोड़ा राइटर है वो लिखना विखना होता है। तो भाई वो पहुंच गया एक दिन उत्तराखंड के उमरेठ गाँव में।
अच्छा।
आप सर्च भी कर सकते हो गूगल पे इस गांव का नाम। वहाँ पहुँच गया और वहाँ उसे भाई मिला एक जगह उसने अपनी ली वहाँ पे रहने के लिए, उसने बुक किया एक आध हफ्ते तक। वहाँ पे एक कैफ़े था छोटा सा, वहाँ मिलता है उसे एक सुरेश नाम का लड़का। उससे बातचीत होती है उसकी, उसका खूब ख्याल रखता है उसे, क्योंकि एक आध हफ्ते का उसका ट्रिप था तो उसका खूब ख्याल रखता है। तो बातों बातों में वो बता, उससे पूछता है भाई गांव के बारे में बता, गांव कैसा है, इस तरीके से थोड़ा गांव घुमा मेरे को कि कैसा है। कहता है ठीक है भैया गांव घुमाने ले चलते हैं। तो वो बातों बातों में बता देता है कि मैं यहाँ का रहने वाला नहीं हूँ और मैं बारहवीं क्लास में ना भाग घर से भाग के आ गया था यहाँ पर। वो कहता है अच्छा भाई ऐसा क्यों? कह रहा नहीं मैं क्योंकि वहाँ का था ही नहीं और इस तरीके से मेरे को अच्छा नहीं लगता था, मैं भाग के आ गया। कह रहा ठीक है भाई जो होगा अपना। उसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। उन्होंने कहा भाई कल ना सुबह मेरे को गाँव दिखा दे थोड़ा सा, गाँव कैसा है। कहता है ठीक है चलते हैं। गाँव घुमाता है। तो भाई हिल हिल एरिया होता है वो, तो वहाँ के लोगों को तो आदत होती है, हम जैसे लोग थोड़े नहीं थक जाते हैं। तो वो जो मेरा दोस्त था वो थक गया, वो रुक गया। कह रहा भाई मैं नहीं थक जा, मैं नहीं चल पाऊँगा। तो वो लड़का मजाक में कहता है कि ऐसी दिल्ली वाले तो ऐसे होते हैं, इनमें जान वान है नहीं, यहाँ आ जाते हो चलने। तो वो भी थोड़ा गुस्से में आके कहता है भाई तू कौन सा यहाँ का है, तू भी तो भाग के आ रखा है। तो उस लड़के को बहुत बुरी लग जाती है वो। तब तो वो कुछ नहीं बोलता, कह रहा भैया चलो चलो कोई बात नहीं। रात को जब खाना वाना उसे दे रहा होता सर्व करके, तो वो रोता है लड़का, रो, थोड़ा रोते हुए बताता है कि ऐसा नहीं है कि मैं जान के भाग के आया हूँ। आपने कहा ना मैं भाग के आया हूँ। मैं वहाँ का कभी था ही नहीं दिल्ली का। मैं यहीं से बिलोंग करता हूँ। एक आवाज़ थी ना जो मेरे को बुलाती थी, वो मेरे को चैन नहीं लगने देती थी। और मेरे साथ ऐसा ऐसा वो इंसिडेंट बताता है अपना कि मैं किस, कैसी फैमिली से आता हूँ, मैं बारहवीं पास करके और मैं जिस दिन बारहवीं पास करके आया था और मेरे को वो आवाज़ें इतनी स्ट्रांगली बुलाती थी ना अपनी तरफ़ कि मैं खिंचा चला आया यहाँ पे।
अच्छा।
कह रहा मेरे को सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए कि कहाँ आना है, कैसे आना है, इस तरीके से और मैं यहाँ आके रहने लगा।
अच्छा। तो उस वो आवाज़ सुनता सुनता उस गाँव में पहुँच गया उस गाँव से आ रही थी बेसिकली उसको वो।
हाँ और वो फिर वो और भी कुछ पूछना चाहता है कि ऐसा क्यों होता है, कौन है तुम्हारे पीछे, मेरा दोस्त क्वेश्चन पूछता है, पर वो बताते बताते रुक जाता है, जैसे कि उस आवाज़ ने उसे मना कर दिया कि नहीं कुछ नहीं बताना। वो बता बताना चाहता है पर रुक जाता है बोलते बोलते, तो वो वहीं रुक जाता है कि उसे जैसे किसी आवाज़ ने मना कर दिया, उसी आवाज़ ने कि भाई कुछ मत बता आगे। वो लड़का खूब रोता है कि मेरा भी मन करता है वापस जाने का, पर मैं यहाँ एक मजबूरी में अटका हुआ हूँ, मेरा मन नहीं है आने का, मेरे को किसी ने रोका हुआ है यहाँ पर इस तरीके से।
अच्छा।
मैं वहाँ जाऊँगा तो मेरे को फिर वापस परेशान करेगी वो आवाज़ जो भी है इस चीज़ के पीछे। वो बंदा उसमें आ जाता है भाई सुन के चीज़, भाई ये क्या चीज़ है, क्या सीन है। अगले दिन उसका वो ख़त्म हो रहा होता है भाई, लास्ट दिन होता है उसका, वो कहता है मैं जा रहा हूँ, वहाँ से नीचे उतर के आता है दस बारह किलोमीटर नीचे आके गाँव, वो जो शहर है जहाँ से उसे बस वगैरह लेनी है या फिर जाना होता है अपने शहर की तरफ, वहाँ आता है। वहाँ बोलता है यार, वो पूछता है कि आसपास के लोगों से पूछता हूँ कि ये क्या सीन है इस चीज़ इसका, वो लोगों से बोलता है। तो जो उसे सुनने में मिलती है आसपास के, बोलता है कि भाई वहाँ गाँव में तो लोग ही दस पंद्रह हैं बचे हैं, तुम किससे मिला है वहाँ, तो ऐसा कैफ़े वैफे भी कोई कुछ ही नहीं है ऐसा, और तुम किससे मिला है वहाँ पर तो, वहाँ तो वो खंडर पड़ा है गाँव तो। वो कहता है यार तुम मेरा पागल बना रहे हो क्या भाई, मैं तो उस ऊपर मिल के आया हूँ। वहाँ के पुलिस वालों से बात करता है कि भाई मैं चलो इनसे बात करता हूँ, क्या पता ये झूठ बोल रहे हो। पुलिस वालों के पास जाता है, पुलिस वाले भी ये कहते हैं कि भाई वो तो गाँव तो खंडर पड़ा है, दस बारह लोग रहते थे वहाँ, अब वो भी नहीं है।
अच्छा जी।
उसे यकीन नहीं होता।
और जो आपका दोस्त था वो उस लड़के के अलावा और भी लोगों से मिला वहाँ पर?
हाँ हाँ, कैफे में रहा, खाना पीना खाया खूब।
कैफे में रहा, खाना पीना मिला उसे।
वो उसको हो जाता है कि टेंशन उसको, भाई ये क्या हो गया मेरे साथ, कहता है मैं यहीं रुकूंगा आज रात और सुबह लेके जाऊंगा लोगों को अपने साथ ऊपर, दिखा के लाऊंगा, मैं उसे मिला के लाऊंगा उस लड़के से कौन है वो, क्योंकि वो तो देख के आ रखा था। उसने कहा भाई जाता है वो अगले दिन ऊपर लेके जाता है दो तीन लोगों को और पुलिस वालों को अपने साथ लेके जाता है। तो भाई अगले दिन देखता है वहाँ पूरा खंडर गाँव में, जहाँ वो जगह रुका था घूमा था, पूरा गांव खंडर पड़ा है, एक आदमी नहीं वहाँ पे,
तो जो कैफ़े वैफे था वो भी नहीं है।
कुछ भी नहीं था भाई, सब खंडर पड़ा था, घास उग रखी थी और ये सब। एक आध जो लोग होंगे वहाँ घूमते फिरते वो होंगे, वरना वहाँ पर और कुछ भी नहीं था।
यार ये कैसे हो सकता है यार?
भाई ये चीज़ उसके दिमाग में आई, उसका भाई कोई भी नहीं वहाँ पे, एक दो लोग घूम रहे थे जो लोकल थे बस, और कुछ भी नहीं था जो उनने देखा।
और जो लोग उसे मिले थे वो भी लोग भी नहीं थे। पूरा।
उसका दिमाग गया फिर कह रहा, अब मेरे को, कह रहा कि यार मैं कैसे झूठा बन सकता हूँ? लोग कहने लगे, भाई बेवकूफ़ है, पागल बना रहा है या फिर नशे कर रहा है। इस तरीके से उसे बोलने लगे वहाँ पे। उसके दिमाग में आई हाँ उसके दिमाग में आई कि भाई नहीं यार, अपने आप को गलत प्रूफ नहीं होने देना। अब उसने कहा कि वो जो लड़के ने मेरे को बताया था अपना एड्रेस दिल्ली में रहता है, वहाँ जाऊँगा, वहाँ पता करके आऊँगा कि कितनी सच्चाई है, कितनी झूठलाई है इसमें। ठीक है? वो बैठ लेता भाई नीचे आके बस में कि दिल्ली चलते हैं। अब दिल्ली वहाँ से सात आठ घंटे का सफ़र, उसे पता नहीं चला कब सफ़र निकल गया, वो इसी सोच में कि भाई क्या है क्या नहीं है, वहाँ पहुँच जाता है। जो जैसे जैसे उसने पता बताया था उस लड़के ने, वहाँ पहुँचता है, गली के बाहर उसके उन्होंने बताया था पान की दुकान है एक, एक पान की दुकान में पहुँचता है वहाँ पे। वहाँ पूछता है कि यार एक बार पूछ लेता हूँ यहाँ पे कि यार ऐसे करके सुरेश का कोई है क्या यहाँ पे जो ऐसे भाग गया हो कुछ टाइम पहले। वो पनवाड़ी देखता है, बोलता है पुलिस वाले हो तुम? कह रहा नहीं। कि फिर पूछ क्यों रहे उसके बारे में? कह रहा नहीं ऐसी दोस्त हूँ मैं उसका, बताओ तो सही। तो वो उंगली कर देता है भाई ये वाला घर है। वो जाता है, गेट खटखटाता है, गेट में पैंतालीस पचास साल की औरत निकलती है, उसकी वो छूटते ही कह जाता है कि मैं आंटी सुरेश का ना दोस्त हूँ और कुछ पूछने आया हूँ आपसे। तो पहले तो आंटी चौंक जाती है, फिर उसे बुला लेती है, चलो कोई बात नहीं, धीमे आवाज़ में बोलती है कि आ जाओ बैठ जाओ, क्योंकि उन्हें पता होती है वो लड़का झूठ बोल रहा है कि आगे चाय वाय पानी वानी, फिर वो मना कर देता है, कहता है आंटी मेरे को ना एक बात पूछनी है आपसे, मैं अभी ऐसे ऐसे करके Uttarakhand Ke Ganv में था, वहाँ मैं एक हफ्ते रुका, वहाँ मेरे को ना सुरेश मिला, आपका जो लड़का है, उसने मेरे को भेजा है। वो लड़की, वो आंटी एकदम गुस्से में बोलती है कि तुम पागल वागल हो गए हो और यहाँ मेरा मजाक बनाने आए हो, मेरे लड़के का और मेरा। वो कहता क्यों क्या हो गया कि हमारा लड़का तो पाँच साल पहले ही मर गया, और वो ऐसे कि उसने मेरे को भेजा आपसे मिलने के लिए कि वो कैसे, हाँ।
पाँच साल पहले मर गया? पूरे?
और वो बोल वो बोलता है वो बोलता है वो मेरा दोस्त बोलता है कि भाई कैसे ऐसे कैसे हो गया। वो दिखाती है फ़ोटो उसकी कि ये था, वो देख के कि हाँ भाई यही था, वहाँ तो यही था। कि उसके साथ वो बोलता है फिर आंटी अगर आप बुरा ना मानो बता सकते हो कि हुआ क्या था उसके साथ। तो बताता है कि वो उसकी मम्मी बताती हैं कि यार हंसता खा खेलता परिवार था हमारा, काफ़ी अच्छा इंटेलिजेंट लड़का था हमारा, और बस हमारी गलती की वजह से चला गया वो। बोलता है गलती कैसी गलती? कह रही बताता है कि जब उसको ट्वेल्थ के एग्ज़ाम चल रहे थे ना तो उसने हमें कितनी बार बताया था कि उसके उसे ना सपने में आवाज़ें आती हैं कि यहाँ चला, तू यहाँ का यहाँ से बिलोंग नहीं करता, तू मेरे पास आ जा, इस तरीके से। हमने सोचा कि कुछ डरावना सपना होगा या कुछ इसका वहम होगा, वो कह के हमने उस चीज़ को टाल दिया। तो हमने जब उसे ये चीज़ टाल दी तो ट्वेल्थ के एग्ज़ाम जिस दिन उसके ख़त्म हुए और उसका रिज़ल्ट आने वाला था ना, उस दिन अच्छा खासा रिज़ल्ट आया, हम सब काफ़ी खुश थे। वो घर आया, मैंने कहा कि चल सोसाइटी में मैं ना मिठाई बांट देते हैं तो मिठाई ले आ। तो जैसे वो मिठाई लेने के लिए अपने घर से निकला, फिर वो वापस लौट के ही नहीं आया। ट्रक से उसका एक्सीडेंट हो गया और हमने उसकी अंतिम क्रिया करी और वो तो इस तरह ख़त्म हो गया, तुमको कैसे मिल गया?
तो वो सम लड़का समझ जाता है कि ये जो हुआ वो अंतिम अपने अपने अंतिम मौत तक लड़का उत्तराखंड के उस गाँव में जाना चाहता था। वो क्योंकि उसको वो आवाज़ बुला रही थी। और जीते जीते वो जीते जीते वो जा नहीं पाया वहाँ। मरने के बाद शायद उसकी आत्मा थी जो उस गाँव में बस गई थी जाके। और जैसे ही वो घर से उठता है, मेरा दोस्त घर उठता है जाने के लिए कि अब मैं जाता हूँ और उसको थोड़ा वो शौक में चला जाता है कि अब इस चीज़ को कैसे डाइजेस्ट करूँ मैं। जैसे वो घर से निकलता है ना तो आवाज़ आती है कि कि अब ये श्राप तुम्हें भी लग चुका है, तुम्हें मेरे बारे में पता है, मैं सुरेश बात कर रहा हूँ और अब वापस चले आओ इस गाँव में मेरे साथ रहने।
मतलब जो तुम्हारा दोस्त है वो भी ये सुन पाता है अब कि उसको भी वापस आ जा यहाँ आ जा की आवाज़ आती है।
हाँ क्योंकि वो कहता है सुरेश कि मैं यहाँ अकेला हूँ, वो एक तरह का श्राप दे रहा है लोगों को, जिस जिस इंसान को ये चीज़ पता चलती जाएगी वो वो उस गाँव में जाके उसकी आत्मा उस गाँव में जाके रहना स्टार्ट कर देंगी।
अरे तेरी मतलब उससे फिर उस गाँव से आवाज़ आएगी आपको कोई ना कोई बुला रहा है।
हाँ कि आप इस गाँव में चले आओ, आप यहाँ से बिलोंग करते हो।
तो आपका दोस्त अब क्या करता है?
अब तो भाई आखिरकार वो फिर इस चीज़ से कैसे निकला, उन्होंने काफ़ी अपना भाई वो कराया, मंत्र वंत्र पूजा पाठ करा, काफ़ी कराए। उसे आवाज़ें उन आना काफ़ी बाद में बंद हुई। उसे एक आध हफ्ते, दो तीन हफ्ते वो इतना परेशान रहा। फ़ोन पे उसको आवाज़ें यही आती थी कि मेरे पास चले आओ, कॉल आती थी, वो उठाता था कि मेरे पास चले आओ।
कॉल आ
नंबर?
नंबर भाई पता नहीं, पर कॉल आती थी उसे। ऐसा नंबर तो मेरे को ऐसा कुछ पता नहीं इस चीज़ का, पर उसे कॉल आती थी कि मेरे पास चले जाओ, मेरे पास चले आओ, इस तरीके से। दिन में आवाज़ें आना स्टार्ट हो गई पीछे से, जैसे बैक हमारे दिमाग में से पीछे से कोई हमें आवाज़ दे रहा है कि मेरे पास चले आओ, इस तरीके से। और ये श्राप एक तरीके से, जैसे मैंने आपको भी बता दिया, तो आपको भी ट्रांसफ़र हो सकता है, और जो ऑडियंस को बताया तो आपको भी ट्रांसफ़र हो सकता
अरे!
मतलब हमें भी सुनाई दे सकती है।
है। इसमें रिस्क है। हाँ
अरे तेरी।
भाई साहब।
मतलब रात में लेटे हुए हमें ये आएगा कि भाई यहाँ आ जाओ है।
भाई, आवाज़ आ सकती है। हाँ,
भाई जाना मत यार कहीं कोई भी यार। और हमें तो आ ना जाए कॉल सही में भाई पड़ जाएगी यार।
भाई सही में यार हम तो भाई सो नहीं पाएँगे। हमारा तो कल शूट है दोबारा।
<laughs> इसी चक्कर में सोना सोना ही नहीं है रात भर।
आप नाम बदल देते यार, सुरेश का मुकेश कर देते तो वो उसे लगता कि चलो कोई और नाम है, ठीक है।
उस तक ये बात ही नहीं पहुँचती।
भाई क्या पता गुस्सा हो जाता है कि नाम बदल दिया।
अच्छा जो ऑडियंस देख रहे हैं उनके पास भी हो सकता है कि जैसे हमने तो लाइव सुन लिया आप सामने बैठे।
भाई जिसको ये जिस जिस तक ये कहानी पहुंचेगी ना, जिस किसी भी माध्यम से, किसी भी तरह।
भाई ये ये कैसे मतलब वेरीफाई हुआ कि हाँ चलो ये श्राप ही है ऐसा? कुछ और उसको कुछ पता चला, कुछ और लोगों से वो मिला क्या आपका दोस्त ने कैसे बताया?
हाँ उसने पता किया कि उस गाँव पे वो श्राप लगा हुआ, उस गाँव में अगर आप उस गाँव तक किसी भी तरह पहुँच गए ना, तो आप आपको श्राप लग ही जाए।
पर उस गाँव की क्या हिस्ट्री क्या है उस गाँव की? क्या हुआ था उधर?
उस गाँव की हिस्ट्री है कि एक बार कुछ ऐसा हुआ था, वहाँ पर कोई ऐसी बीमारी या कुछ ऐसा फैल गया था कि वहाँ के ना रातों रात काफ़ी लोग काफ़ी लोग मर गए थे। वहाँ लाशें ही बिछ गई थी रातों रात कुछ ऐसी बीमारी फैल गई थी कि वहाँ कुछ अब कुछ बचा ही नहीं।
अच्छा।
बस उमरेड गाँव की ये माना जाता है कि लास्ट में एक औरत बची थी जो बयासी साल की है, जो सिर्फ़ लास्ट में पूरे गाँव में वही बची थी एक अकेली। और उसमें शराब लग चुका है वहाँ पे वहाँ पे जाना ही एकदम मना है। अगर आप जाओगे, क्योंकि क्योंकि पहाड़ी इलाकों में उत्तराखंड वगैरह में वैसे भी काफ़ी देवभूमि है और वहाँ पे काफ़ी इस तरीके की जो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ हैं पाई जाती हैं भाई। और अगर ऐसी जाओ तो भाई ऐसी जगह तो बिल्कुल मत जाओ श्रापित है।
भाई ये तो पता ही ना चले ना कि कौन सी शराब है क्या है। वो तो गाँव में समझ के चला गया आपका दोस्त नॉर्मल गाँव है कैफ़े है उसे तो पता ही नहीं।
भाई पहाड़ों में होता भी ज़्यादा ही है। वो बता रहे हैं सोलो ट्रैवलर है चले गए और चोटी पे ट्रैवल करते करते तो भाई फेस कर लिया भाई ने।
भाई यार तेरे साथ हो ऐसा कुछ तो क्या करेगा? कि गाँव है ही नहीं वापस चला गया तो अब गाँव नहीं अब खंड
भाई लेकिन दोस्त की दाद देनी पड़ेगी दोस्त को मानना पड़ेगा साला वेरीफाई करने के लिए गया है कि भाई किसी को लेके चलो देखो।
भाई उसे तो ये था ना कि मैंने तो मैंने तो जिया है वो पल मैंने तो देखा है कैफ़े।
भाई उसे क्यूरियोसिटी हो गई ना कि ये मेरे साथ कैसे हो गया और मेरे को तो लड़का मिला है, मैं बत पता करके आऊँगा कि कहाँ है।
इसीलिए तो पूछ रहा हूँ तू क्या करेगा?
भाई देख वापस तो नहीं जाया जाएगा वापस नहीं जाऊँगा मैं वेरीफाई करने के लिए।
तू वापस चला गया है अब देख लिया भाई खंडर है अब क्या करेगा?
फिर वहाँ से वापस आ जाऊँगा और क्या करूँगा? <laughs> अब वही थोड़ी रहूँगा।
तू क्या करेगा वहाँ? खंडर देख लिया तो।
मैं उस कैफ़े को ढूंढूँगा वो था कौन सा?
अब वो खंडर है। खंडर हो गया।
भाई यही करूँगा भागूँगा वहाँ से। और जो लोग हैं वो अगर वो ज़्यादा वो नहीं हुए कि जैसे लोग भी तो वो जाते हैं कि हमारा पागल बना रहे बना रहे तो भाई भागूँगा ही उनसे भी बच के और गाँव से बच के।
साले उन्हीं की टाटा सुमो में तो तू ऊपर तक आया पुलिस वुलिस के साथ। अब क्या पैदल भागेगा?
भाई भागूँगा पहाड़ी से कूद जाऊँगा।
तुझे तो भालू पकड़ लेगा रास्ते में।
पहाड़ी के ज़रिए नीचे नीचे आऊँगा।
फिर चलेगा फिर चलेगा सुरेश पीछे पीछे रहेगा तेरे।
बेटे सुरेश पकड़ लेगा और भालू भी पकड़ सके वहाँ जंगल।
तू तो बता तू क्या करेगा?
क्या करूँगा यार, एक ही तो आंसर है।
बता कुछ तगड़ा बता दे।
बदतमीजी का आंसर सुनना चाहता है, मैं वहीं बस जाऊँगा टेंट वेंट गाड़ के कि वापस आके तो यही होगा, आवाज़ सुनाई देगी तो यही रहो, क्या दिक्कत है। अब तो शराब लग गया।
भाई एक रात और बताओ उसी गाँव में खंडर में। उस उस खंडर में एक रात और बता के आओ फिर।
हाँ।
सही में गूदा चाहिए भाई बहुत तगड़ा गूदा
भाई अगला किस्सा बताओ क्या हुआ था?
तो भाई अगला किस्सा ये है कि ये भी पुरानी बात है काफ़ी और मेरे दोस्त की दादी की बात है ये। और पुरा काफ़ी पुरानी बातें हैं ये, ये लोग अभी सोचें कि भाई ऐसा नहीं होता वैसा नहीं होता। तो दादी के टाइम की बात यह है कि उनके उनके घर में क्या था कि होता है ना पुराने टाइम में ये होता है लोगों के सोचता है कि हमारे एक लड़का हो जाए लड़की को भी एक लड़का हो जाए ताकि हमारा वंश आगे चल पाए। पुराने टाइम में लोग सोचते थे भाई ऐसा।
भाई आज भी बहुत लोग सोचते हैं ये चीज़।
हाँ आज भी सोचते हैं पर थोड़ा अब चेंज हो रहा है। पर तो उस टाइम ये हुआ कि जो उनकी दादी थी उनके ना काफ़ी बहनें ही बहनें होती जा रही थी मतलब लड़की लड़की पैदा होती जा रही थी। उनकी पाँच बहनें थीं उनसे बड़ी और वो सबसे छोटी थी जिनके बारे में है ये।
तो उनके माँ बाप थोड़े परेशान रहते थे कि यार लड़के के चक्कर में पांच लड़कियां हो चुकी हैं, लड़का हो नहीं रहा, हमारा वंश कैसे चलेगा आगे, पर घर परिवार काफ़ी है और हमारा घर ये वंश कैसे बढ़ेगा आगे। काफ़ी परेशान रहते थे उनके माँ बाप। तो वो सबसे छोटी लड़की थी, उन्होंने सुन लिया अपने माँ बाप को बात करते हुए कि यार मेरे माँ बाप परेशान रहते हैं कि लड़का नहीं हो रहा इनके। तो कहा जाता है कि उनके गांव में बहुत पुराना बरगद का पेड़ था, उस पर मान्यता उनकी ये थी, उनका मानना ये था कि इसके पास जाके एक आंख बंद करके अपनी एक मन्नत मांगो और 10 से 15 दिन भाई भूखे प्यास रहना पड़ेगा, पानी भी नहीं पी सकते और पूजा करनी पड़ेगी पेड़ की।
पानी भी नहीं पीना।
10 से 15 दिन आपको निर्जला, उसे निर्जला व्रत कहते हैं, इसमें पानी भी नहीं पी सकते और आपकी कोई भी मन्नत हो वो पूरी हो जाएगी। वो जाके अब उस पेड़ पे मैं ये नहीं कह सकता कि प्रेत था या देवता था, क्योंकि बरगद के पेड़ पे प्रेत भी रहते हैं और देवता भी रहते हैं। मन्नत कौन पूरी करता था ये चीज़ अभी नहीं पता, मेरे को नहीं पता कि कौन था। जाके उन्होंने कहा, 9-10 साल की रही होंगी, वो छोटी थी, उन्होंने कहा कि मेरे माँ परेशान है, जाके आंख बंद करके मन्नत मांगते हैं कि मेरे माँ बाप की एक लड़का पैदा कर दो और उसका कुछ भी वो हो मैं उसको, मैं आपको उसकी चुकाऊंगी, उसका जो भी आप बदले में लोगे और मैं आपके व्रत रखूंगी। इस तरीके से मान्यता मांग लेती हैं और अगले दिन से व्रत रखना स्टार्ट कर देती हैं, बिना खाना पीना छोड़ देती हैं भाई। धीरे धीरे उनकी तबीयत ख़राब होने लगती है और उनके घर में भी काफ़ी बीमारियां आने लगती हैं। तीसरे दिन तक उनकी मरने वाली हालत हो जाती है भाई, बिना कुछ खाए ना पिए मरने वाली हालत तो हो ही जाएगी, 9-10 साल की लड़की है वो। अब घर वाले परेशान, डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कहा सब बीमारी कोई नहीं, पर वो छुप छुप के ना खा रही थी ना पानी पी रही थी कि मेरे माँ बाप का लड़का हो जाए। और उससे काफ़ी बच्चे को काफ़ी बोला गया कि बता क्या दिक्कत है तेरे को, क्या दिक्कत है, डॉक्टर ने कोई बीमारी नहीं बताई, तेरे को क्या हो रहा है हमें बता। तो वो रो धो के फिर बता देते हैं कि ऐसे ऐसे उस पेड़ पे जाके ना आप लोग परेशान थे तो मैंने अपने भाई की मन्नत मांगी है। अब वो लोग तो उसमें आ गए कि यार ये क्या कराई, क्योंकि वो उस पेड़ पे जो भी आपने बोल दिया एक बार वो फिर होके रहेगा किसी भी हालत में। जाके पूजा पाठ करी भाई, वहाँ के पंडितों को बुलाया गया कि हाथ जोड़े उस पेड़ के आगे जाके उनके माँ बाप ने कि हमारी बेटी नादान है, गलती कर दी, नादानी में आपसे ये मन्नत मांग ली, इसे आप माफ़ कर दीजिए और आगे से हम ऐसा ख्याल रखेंगे कुछ ना हो। भाई वो ठीक नहीं हुई, उन्हें ना सपने में भी एक आदमी दिखने लग गया, क्योंकि उन्होंने लड़के की मांग करी थी ना, उनके सपने में एक जो जन्मा बच्चा होता है ना वो दिखने लगा उन्हें हर जगह, जीते जागते भी उन्हें बच्चा दिखता, बच्चा दिखता था कि बच्चा मेरे आसपास घूम रहा है, सपने में बच्चा दिख रहा है, इस तरीके से। और वो परेशान हो गई। धीरे धीरे उनकी जो पांच बड़ी बहनें थी उनकी डेथ होना स्टार्ट हो गई। पहले पहले मरी भाई, एक महीने में उनके घर में दो मौतें हो गई थी, दोनों बहनें, क्योंकि उन्होंने मांग लिया था एक अलग चीज़ जो उनके हाथ में, भाई जो कुदरत के हाथ में है लड़की लड़का, तो उसका वो ये था कि जब तक ये सब मरेंगी तभी एक लड़का पैदा होगा। ये वो एक मान्यता ये थी ना कि कुछ लेगा तभी कुछ मिलेगा, इस तरीके से।
अच्छा ये मान्यता मतलब
हम्म कुछ ना कुछ आपको देना ही पड़ेगा, आपके घर से कुछ ना कुछ जाएगा ही जब भी वो मान्यता पूरी होगी आपकी।
भाई ये तो फिर
और फिर उनकी पांचों बहनें मर चुकी थी, वो अकेली ही बची थी लास्ट में।
एक महीने के टाइम पर।
एक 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 महीने में दो बहनें मरी और फिर धीरे धीरे टाइम में उनकी पांचों बहनें ख़त्म हो गई ऊपर।
पर जो पूजा पाठ करवाया उससे कुछ नहीं हो।
फिर भी जब लास्ट में आके उन्होंने खूब पूजा पाठ की, बहुत मन्नतें मांगी, तब जाके फिर वो अपने माँ बाप की अकेली बची हैं और फिर लड़का फिर भी पैदा नहीं हुआ उनके, कोई भी। उनके बाद भी जो बच्चे पैदा हुए ना, वो एक महीने के अंदर, दो महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर मर ही गए।
ओ।
और लड़का फिर भी नहीं हुआ, लड़की हुई।
तो भाई लेकिन एक तरीके से तो नहीं पर एक तरीके से तो वो भी ले जो बरगद का पेड़ है जो जो भी कह रहे हो आप उसको वो तो अपनी इच्छा पूरी कर ली ना उसने बदला तो ले लिया ना।
क्योंकि वो गलत हो गया ना भाई।
बट उनके हाथ में नहीं है ना वो चीज़।
भाई नहीं नहीं नहीं, वो चीज़ गलत हो गई ना। मान्यता ये थी ना कि आप व्रत रहोगे बारह पंद्रह दिन बिना खाए बिना पूछे प्यासे। तीसरे दिन जब उसकी हालत ख़राब हुई उनकी तो उन्होंने फिर वो चीज़ छोड़ दी। पर आप एक एक बार मन्नत तो मांग चुके थे, वो चीज़ तुम्हें पूरी करनी चाहिए थी, वो चीज़ वहाँ ख़राब हो गई। अगर वो चीज़ पूरी करते तो शायद कुछ हो जाता, अच्छा मिल जाता, पर उन्होंने वो चीज़ छोड़ दी जब तीसरे दिन हालत ख़राब हुई इस तरीके से।
अरे बाप रे, ये भी खतरनाक चीज़ है भाई। देख के मन्नत मांगो जो
जब भी मन्नत मांगो ध्यान से मांगो कि हम किस जगह मांग रहे हैं और कुछ देना ना पड़ जाए वापस, क्योंकि अगर जब देवता होता है तो वो तो देता है बदले में आपको कुछ, आपसे कुछ नहीं मांगता। अगर उस पेड़ पर कोई प्रेत वगैरह है तो वो आपसे बदले में कुछ ना कुछ लेगा।
भाई उधर प्रेत या pisaach इन्हीं का ही वास होगा जब इतना नेगेटिव हो गया वहाँ तो कोई देवता ये तो प्रूफ हो गया।
हाँ हाँ।
पर बरगद के पेड़ में यही कहते हैं वैसे भी कि बुरी एनर्जी ही होती है ज़्यादातर।
नहीं, अच्छे भी रहते हैं, हमारे पितृ वगैरह का भी निवास होता है कभी कभी। जो अच्छा बरगद होता है उस पर पितृ वगैरह का निवास भी रहता है। इसलिए लोग कभी बरगद के नीचे अपने जो खाना पीना होता है ना श्राद्ध के टाइम में, वो बरगद के पीछे नीचे सर्व करते हैं।
क्रेजी Real Horror Stories लेकर आते हैं हमारे दिलीप भाई हर बार और हमको दिलाते हैं मज़ा।
मेरे को तो गाँव वाला गाँव वाला बहुत
भाई वो तो बहुत क्रेजी है भाई सही में यार वो क्या है यार उत्तराखंड में।
उत्तराखंड में माना भी जा सकता है कि ऐसा हो सकता है भाई।
होता होगा।
भाई लोगों को लगेगा झूठ बोल रहा हूँ, पर मेरे को मेरा इंस्टा हैंडल डाल देना, मैं बता दूंगा सब।
लोकेशन भेज देना उन्हें और उन्हें पर्सनली स्टोरी बता देना ताकि उनको भी
हाँ लोकेशन भेज दूंगा भाई,
अपने लेकिन ये बात अपने दोस्त से पूछ लेना कि ये सब बातें कर सकते हैं बाहर अपने दोस्त से पूछ लेना।
बिल्कुल कर सकते हैं भाई। मैं जब मैं ये चीज़ बता रहा हूँ तो वो मेरे को एकदम पर्सनली जानते हैं।
नहीं इंस्टाग्राम हैंडल उनका ये सब।
नहीं मेरा मेरा डाल दो, अब मैं बता दूंगा सारी चीज़ें, जिसको भी जाननी होगी, जिसको क्यूरियोसिटी होगी भाई पूरी चीज़ क्या है,
पर उत्तराखंड के लोगों को तो पता ही होगी ये चीज़।
भाई उन्हें पता है।
थोड़ा आप भी कंफर्म करना कमेंट सेक्शन में ऐसा है या नहीं।
कमेंट सेक्शन में भाई ने जो गांव का नाम बताया उमरेड गांव के उत्तराखंड से जो हमें देख रहा है, एक बार ज़रा वेरीफाई करो कि गांव वो श्रापित है या नहीं, है ना।
उमरेठ गांव।
चलो जी इसी के साथ पॉडकास्ट को ख़त्म करते हैं। अगर आपको मज़ा आया है तो लाइक कर दो कमेंट कर दो शेयर कर दो। और भाई जो बच्चे ये पॉडकास्ट देख रहे हैं मैं उन लोग को बता दूं भाई जब हम लोग बाहर निकलते हैं ना हमें काफ़ी पेरेंट्स मिलते हैं आप लोग के वो ये कहते हैं हाँ आपके पॉडकास्ट हमारे बच्चे देख रहे हैं लेकिन उनको ना ये सलाह ज़रूर दो यूट्यूब देखने के साथ साथ ना पढ़ाई पे भी ध्यान दो।
पढ़ाई पे भी ध्यान दो और
तो भाई पढ़ाई लिखाई भी अपनी जारी रखो, हमारे पॉडकास्ट में मज़ा तो आपको आ ही रहा है, ठीक है, बढ़िया चीज़ है। हमको हमको तो ज़्यादा मज़ा आ रहा है आप हमारे पॉडकास्ट देख रहे हो, लेकिन पढ़ाई लिखाई भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
दोनों काम करो।
दोनों काम करो।
मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। भाई को फॉलो कर लेना इंस्टाग्राम पे और
भाई से बातचीत कर लेना, भाई भाई कर देंगे वेरीफाई ये कहानी पूरी।
और ऐसे ही नए नए Horror Podcast हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो
लाल बटन को दबा दो, सब्सक्राइब ठोको।
like share comment।
Bye bye, जय श्री राम, जय बजरंग बली, अपना ध्यान रखो भैया।